भगवान सहस्त्रबाहु के खिलाफ की गई आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेंद्र कृष्ण शास्त्री ने सभी से माफी मांगी है और खेद जताया है। उन्होंने कहा है कि अगर किसी की भावना आहत हुई है तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। उन्होंने ट्वीट कर लिखा कि भगवान परशुराम जी और महाराज सहस्त्रबाहु अर्जुन जी के मध्य हुए युद्ध के विषय में मैंने जो भी कहा है वह हमारे हिंदू शास्त्रों में वर्णित आधार पर कहा है। हमारा उद्देश्य किसी भी समाज अथवा वर्ग की भावनाओं को आहत करने का नहीं था, ना ही कभी होगा, क्योंकि हम तो सदैव सनातन की एकता के पक्षधर रहे हैं। फिर भी यदि हमारे किसी शब्द से किसी की भावना आहत हुई हो तो इसका हमें खेद है। हम सब हिंदू एक हैं, एक रहेंगे। हमारी एकता ही हमारी शक्ति है। गौरतलब है कि इस आपत्तिजनक टिप्पणी को लेकर जगह जगह विरोध प्रदर्शन किया गया था। उनके बयान से आहत होकर हरिवंश कलचुरी समाज के लोगों ने सीहोर पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर कानूनी कार्रवाई की मांग की थी और समाज के लोगों ने कहा था कि पंडित धीरेंद्र शास्त्री माफी मांगे, नहीं तो आने वाले समय में उग्र प्रदर्शन किया जाएगा। साथ ही उनके खिलाफ एफ I R दर्ज कराए जाने की आवाज़ उठाई थी।